नमस्कार दोस्तों मैं हूँ दामेनी यादव और बहुत बहुत स्वागत है आपका सिटी स्पाइडी फेस्बुक लाइब पर दोस्तों सबसे पहले तो आपको World Theater Day की बहुत सारी बढ़ाई बहुत सारी शुपकामना है वो इसलिए क्योंकि हम चाहे कहीं भी हो किसी भी किरदार में हो एक किरदार हमारे अंदर हमेशा सांस लेता रहता है चिपा रहता है अब यों तो राजेश खन्ना भी कह गए हैं कि य हम सब इसकी कटपत लियां बरहल इस मौके पर बजाए इसके कि मैं अपनी बहुत सारी बाते आप से शेयर करूं या खुद अपना वीजन आपके सामने रखों मेरे पास एक बहुत खास महमान है जो थेटर की दुनिया का ना सरफ एक जाना माना नाम है बलके उन्होंने आपका और मेरे साथ है मेरे सायोगी केतन वैद्य केतन वैद्य केतन वैद्य ना सरफ मेरी टीम का हिस्सा है बलके केतन ने थेटर में भी अपने बहुत सारे हुनर दिखाई है इन्होंने एक्टिंग भी की है इन्होंने डेरेक्शन भी किया है और भी इन्होंने बहुत सार जखम वोई हैं, बहुत सारी खुरापाते की हैं, इनकी भी knowledge का हम फाइदा जरूर उठाएंगे, क्योंकि हमारी ये पूरी कोशिश है, कि इस Facebook Live में आप ना सरफ थेटर की दुनिया से जुड़ी होई कुछ बाते जाने, बलके हम चाहते हैं, कि अगर आपके मन में कोई सवाल है, कोई जानकारी है, आप चाहते हैं हम से, तो वो भी हम इस Facebook Live के दौरान आप तक पहुंचा सकें, तो हिमार्शुभी जोशी जे, सबसे पहले तो मेरा सवाल आप से ये है, कि जो आर्ट फॉर्मेट है, कोई भी आर्ट फॉर्मेट हो, वो अपने आप में complete ही कही जाती है लेकिन हम ठीटर को complete art format क्यों कहती हैं? इसलिए थीटर को एक तरह से complete कला कहा जाता है, पूरी तरह से पूरी कला कहा जाता है, लेकिन इसको एक तरह से आपने दूसरे तरह से भी देख सकते हैं, कि हमारे यहां पर वेस्ट में जो एक रिचार्ड वेनर करके एक जो अपेरा composer थे, उन्होंने अपने टाइम पर इस देखने के लिए लल्चा है, मतलब वो जो थेटर है, वो टोटल थेटर है, और केतन आपने तो अपने जन्दगी मतलब आपने उन जैसा कि मुझे बताया था कि आपने थेटर की शुरुआत मतलब शौकिया की थी, लेकिन उसमें आपने बहुत सारे रूपों में योगदा अपने बिल्कुल थेटर जो है, वो हमारी जिन्दगी का एक अटूट अंग है, और अगर हम भारतिय परिदृष्ट में भी देखे, तो बंगाली संस्कृती हो, मराठी हो, या इवन साउथ में, थेटर का एक ऐसा किरदार है, कि जैसे हम ब्रेश करते हैं सुब, तो उस आ अपने बड़े मंचन के थेटर्स होते हैं, नीजी थेटर्स होते हैं, और आप कोई भी अगर स्तानी अकबार खोल के देखे, तो वहाँ पर आपको देखेगा कि हर दिन 25-30 प्रस्तूतियां तो होती ही है, और एक एक छोटे, क्योंके हिमान्शु जी ने भी बताया कि ये स हमारे फिल्मों में गाने इतने क्यों होते हैं, या उस ग्रामर का उगम कहा है, तो उस ग्रामर का उगम थेटर में है, क्योंके जो दादा साहिब फालके ने जब पहली टॉकीज शुरू की, तो उनका रेफरेंस पॉइंट थेटर ही था, और तब कौन सा थेटर हावी था, तो संगीत रंगभूमी हावी थी और ऐसा बताया जाता है कि अगर दो गंटे का मंचन हो तो वो बारा गंटे तक चलता रहता था क्योंकि वन्समोर हर एक गाने के लिए मिलते थे और वो semi-classical form के वो गाने थे तो शुरुवाती रंगमंच से और संगीत रंगमंच से प्रेरित होके हमारी फिल्म इंडस्ट्री आगे बढ़ी और आज अगर हम फिर वो पेडो के इर्द गिर्द हो या और थोड़े गंबिरता से शूट किये होए गाने हो गाना संगीत हमारे फिल्मी तहजीब का अंग इसलिए बना क्यूंके हमारी फिल्मे जो है वो थेटर से प्रेरित है बिल्कुल बिल्कुल तो इसके लावा हमान्शु जी मुझे एक चीज समझ में नहीं आती है जब हम थेटर की बात करते हैं तो थेटर मतलब सरफ एक्टिंग की हो उसमें लाइटिंग होती है कॉस्टिम होता है, स्कृटिंग होती है, मेक अप होता है, बहुत सारी चीज़े होती है लेकिन थेटर मतलब एक्टिंग, जाद अतर लोग ऐसे ही समझते है पहला जो impression होता है वो actor का ही होता है क्योंकि actor मंच पर जाता है तो उसको देखकर के हम सारी चीज़ों का अनुवान लगाते हैं उसके उपर ही make-up होता है उसके पीछे ही दृश्यावली लगती है उसको ही costume पहना जाता है तो actor हमारा theater में center point होगा ही होगा तो उसको लेकर करके हम पहली बात करते हैं लेकिन उस सारी चीज़ां बाकी चीज़ां जो allied होती है वो उसको ही बनाने के लिए होती है लेकिन एक किरदार नहीं है एक कहानी को रचने के लिए कोई हम किरदार रचने नहीं जा रहे है बहुत बार किसी एक्टर के नाम पर आपने बहुत बार थीएटर नहीं देखा होगा महराश्टर में होता है तो उनके एक एक एक्टर के नाम पर थीएटर होता था लेकिन थीएटर टोटैलिटी में कहानी कहने की एक कला है और उसको हम अलग अलग तरीके से दिखा सकते हैं बलकुल हमाचुछी एक चीज और है अब देखिए मतलब एक स्टेज की जब मैं परिकल्पना करती हूँ तो उसमें बहुत सारी चीज़े आती है कॉस्ट्यूम का भी अपना योगदान है लाइटिंग का अपना योगदान है मेकप का अपना योगदान होता है लेकिन अगर हम नुकड नाटक के फॉर्मेट को देखें तो वहाँ तो कुछ नहीं होता लोग सरफ एक जीन से एक कुड़ता और सरफ एक अच्छी सी कहानी के सहारे बहुत अपीलिंग बात कहा जाते है ऐसे में मतलब यह जो तमाम चीज़े मैंने आपको गिनाई इनका किसी प्ले पर या उसकी सक्सेस पर या उसके मंचन पर या उसके प्रस्तुती करण पर कितना प्रभाव पड़ता है देखिए बहुत सारा प्रभाव पड़ता ही है हर चीज में नुकड अपनी तरह का एक थेटर है और प्रोसिनियम अपनी तरह का थेटर है प्रोसिनियम थेटर वेस्स से यहां आया हम लोगों का थेटर एरेना थेटर था हमारे हम लोगों को गोलाई में बैठा के बीच में थेटर करते थे तो रामदिला भी वैसे होता था तो उसके बाद जब प्रॉसिनियम थेटर वेस्ट से आया तो हमने उसको यहां पर बहुत सारे हॉल बनाए अंग्रेजियों के टाइम पर उन हॉल में फिर वह साहे प्रॉसिन जाग पैदा हुए थे नंगे पैदा हो थे उसके बाद दीरे दरे हमने कपड़ा पैनना सुरू किया तो कपड़ा भी हम अपनी संस्कृति के हिसाब से पहनते है न कि कोई बंगाल का बंदा धूति पहनता है और हम लोग आज हम जीन सोर यह पहनते हैं टी पैना टेक को हर संस्कृति के लोगों ने हर अलग अयमों में देखा और उसको अपनी तरह से देखने की कोशिश की यह निकी मलब उसको कोई साबून की टिक्या नहीं बनाया कि एक तरह का ही मचीन में गया दूसरी तरह से साबून जैसा आ जाएगा तो थेटर अपने आप अगर बढ़ता रहा अब यह तो कहते हैं कि सादगी भी कयामत की अदार रखती है लेकिन अगर उससे सजा दिया जाए निखा दिया जाए तो क्या बुराई बल्के भलाई ही भलाई है चीजे और खुबसूरत नजर आती है और जाहिर सी बाते के इन तमाम चीजों के से जो एक प्रस्तुती करन तयार होता है वो थोड़ा सा और प्रभावी थोड़ा सा और लुभागना हो जाता है अब यह लुभागने पन की वज़े से मुझे एक चीज याद आती है हिमान्चु जी के आपने एनस्डी में एक अच्छा खासा अर्सा बिताया है तो मैं चा इस तरह के बहुत सारे लोग वहां पर थे अब मोहन महरेश्टी के पले में काम किया वहीं से मैंने बैक स्टेज में भी पहुत सारी चीज हैं सथिक्ए। बश्ट URL बनाना ऋस्थ का और सेट डिजान करने सिखे। तो सीखने की जो एक पूरा एक ताइम पीरियड होता है उ कि जितने भी अधिकतर जो हम काम करते हैं अज़ के टाइम में हंदुष्टान में भी बहुत सारे हजार से ज्यादiser क्राइब तो उन लोगों के साथ बहुत सीनियर भी लोग हैं बहुत सारी लोग नहीं भी हैं दुनिया में भी उन लोगों ने जो जो काम किया है और अभी मेरे खाल से हिंदुस्तान में सब चगे पर एनसडी के लोग हैं तो उन्होंने अपने अपने शेत्रों में भी काम करना सुरू क लेकिन यहां पर मतलग कितनी दोस्तों अलग सी बात है कि आप बतौर एक्टर शुरुवात कर रहे हैं और उसके बाद आप मंच कम हो छोड कर मंच से पीछे चले जाते हैं लाइटिंग में सेड डिजाइनिंग में इंसर चीजों में जब कि हम जंदगी के किसी भी कोने में हो यह हमारी खाईश होती है कि हम एक बार कैमरे के सामने आएं या एक बार मंच पर आएं और जब मंच पर आप बतौर अभी नेता आ चुगे दे उसके बाद उस मोमा हैसे निकल के मंच के पीछे मतलग कैसे जा पाए यह आसान नहीं होता है वैसे लेकिन आपको एक टाइम प तो इंजिनिंग करते हुए मैं आपको एक किसा सोना देता हूँ कि जब मैं एक कंपनी में काम कर रहा था तो वहाँ पर यह हुआ कि दो इंजिनियर्स के बीच में एक प्रोड़क्टिविटी को लेकर के कम्टिशन हो गया उन लोग उसमें उसी कम्टिशन के बीच में एक कि मौत हो गई तो मुझे लगा कि यह इंजिनिंग और इस तरह की जो चीज और उसको मौफजा भी नहीं मिला तो मौफजा मिला यह जो भी हुआ लेकिन वो कहीं हाइलाइट नहीं हो पाया तो वो मुझे लगई बहुत ही अमान हुई असमवेदन शील लगा तो मुझे आ गया उस तरह से तो एक तरह से ठीटर करते हुए खरते हो एक आप ज़ाइटर को बना पारे है true तो उसमें क्या होना चाहिए फिर कशिका मनहास कह रही है शारुक खान ने भी अपनी ट्रेनिंग एनसडी में की एनसडी वरक्शॉप्स काफी दिल्चस्प होते हैं काईरा गुपता हमारी दर्शक है वो पूछ रही है कि आपको इस पेशे में क्या दिक्कते आई हाँ यहाँ पर हिमाची जी बलके मैं एक बा महारास्टर से बात की तो महारास्टर में क्या होता है फिल्म और थेटर के बीच में एक रिलेशन्शिप है वहाद लोग थेटर भी करते हैं और फिल्म भी करते हैं क्योंकि इंडिस्ट्री वहीं पर है लेकिन नौर्थ इंडिया में क्या है कोई इंडिस्ट्री नहीं है इ या एक्टर क्या जो पीछे जो काम करते हैं, वो सब लोग भी थेटर में भी काम करते हैं और फिल्मों में भी काम करते हैं, तो ये एक तरफ का एक्चेंजिंग है थेटर क्यों कि थेटर का ही एक्स्टेंशन है मेडिया या फिल्म, तो हम जो भी कहानी गड़ते हैं थेटर मे बिखना पड़ेगा और बंबै में जाकर करके आपको फिर थीटर लिए टाइम ढूना पड़ता है यह सपेस धूनना पड़ता है वहांपर तो एक लंबी कहानी हो जातेए इसले लोग बहुत सारी लोग इसले थीटर जो करते उसके बाद फिल्मों में जाते हैं और पिर वापस भी नहीं आपाते हैं बहुत बार लोग फिल्कुल और यहाँ पर मतलब हमशू मैंने एक चीज यह भी महसूस की है कि लोग committed theater की बात करते हैं, कि जो लोग theater करते हैं, उनको theater ही करना चाहिए, वो film का ticket क्यों बना लेते हैं, लेकिन यहाँ पर एक बात केतन मैं महसूस करती हूँ, कि जितने play होते हैं, हम सबसे पहली चीज क्या देखते हैं, कि pass कैसे मिल सकता है, जान पेचान का कौन है, बिना ticket entry कैसे हो सकती है, मतलब हम किसी भी चीज पर बड़े से बड़ी रकम खर्च करने को तयार होते हैं, लेकिन theater या किसी भी performing art पर, अगर मतलब हमें ticket लेकर entry करने पड़े, तो हम बहुत पीची होते हैं, टिकेट लेकर entry करना और प्ले देखना हमारी कल्चर में, जैसे शामिलगी नहीं है, अब ऐसे में हम, हमाश्यों ये क्यों मीद करते हैं, कि जो theater के कलाकार हैं, या जो theater के actor हैं, वो बिलकुल संतोश जनक जीवन बिताते रहें, उनकी जन्दगी में चमक दमक ना हो, ऐसे क्यों? मैं एक तरह से ये मानता हूँ कि, जो theater है, वो theater राज़र्श्रित ही होना चीए, सरकार को support करना चीए उसको, क्योंकि ये एक तरह का, जैसे education system होता है, theater भी अपने आप में एक education system है, जैसे ये फिल्म और theater के बारे में हम बात कर रहे हैं, तो film में एक तरह से जब जाते हैं, तो वो एक तरह का business angle उसमें जुड़ जाता है, लेकिन theater में वो business angle नहीं आया है, और नहीं कभी आप आप आएगा, जहां भी ticket भी बिखते हैं, माना दो लाग का आपने एक play बनाया, तो दो लाग के ticket भीचने के लिए आपको 10 साल लग जाते हैं, या बहुत टैम लगता है, एक लंबा अर्सा लग जाता है वो पैदा करने के लिए, तो जितना भी जो भी funding होता है, वो सरकार से होनी चाहिए theater को, और उसी से वो चलना चाहिए theater, क्योंकि वो एक तरह का एक एक तरह की education पद्यत, इमलब से educational model है एक तरह का theater, जो वहीं से हम लोगों को जागरूप करते हैं, वहीं से लोगों को ले जाते है theater को, कुछ राज्यों में राजाश्रे तो मिलता है theater को, लेकिन जैसे अभी movie, तो आज हमारी movies, big budget, अभी मैं दर्जे के सवालों में नहीं जाओंगा, लेकिन movies बहतर बन रही है, यह उसमें ज्यादा investment हो रही है, उसकी एक वज़ा है कि मंचन के कई सारे screens, इफराद screens जो है, वो मिल गये हैं, तो उसी तरह से theater की मंचन के जितनी ज्यादा मंच मिलेंगे, उतना वो multiplying effect होगा, और फिर economies of scale जिसको कहते हैं, वो theater में आएंगी, और theater culture तो होता ही है, और उसको बढ़ाने में government तो एक किरदार, मुझे लगता है कि जरूर अदा करती है, एक सवाल यहाँ पर हम मतलब आपस में discuss इस बात को भी कर सकते हैं, कि जैसे हम कपड़े खरीबने के लिए पैसे खर्च करते हैं, या खाने के लिए खर्च करते हैं, बहुत धीक अभिरुची भी एक चीज है, और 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 theater हमारा बहुत ज्यादा progressive रहा है, गिरिश करनाड हो, विजए टेंडूलकर हो, या फिर जो भोपाल के महनमर्शी जी है, जो नहीं रहे, जो की प्रहार में भी उन्होंने काम किया था, उनका नाम हभीब तन्वीर जी हो, अभीब तन्वीर जनाब हो, इसका बहुत ही बढ़िया उधारन है तुगलक, या घाशीराम कोत्वाल जो है, बहुत ही दिवादास्पत नाटक था विजए टेंडूलकर का, कि जन्ता की बिल्कुल ना सुनकर कोई भी कानून व्यवस्ता जो है, वो कैसे सप्पे हवी हो जाती है, तो वो उसका उधारन था, नाग मंडल था ही, तुगलक का दो जिक्र हमने किया ही, तो ऐसे नाटकों की वज़े से हमारी अभिरुची कितनी संपन्न हुई है, उशा गांगुली ने बर्टॉल ब्रेक्त को हिंदी और मांगला रंगभूमी में लाया, मदर करेजन, माटीर माइ, मदर करेजन, हर चिल्डरन के जरिये, तो ये जो है, हमें मेरे कहल से हमारी सांस्कृतिक अभिरुची को और साहितिक अभिरुची को भी बहुत संपन्न करने का थेयर्टर ने काम किया, जी वो तो मैं देख भी रही हूँ, तब भी एक आंकी लिखना हो, उसका मंचन करना हो, और मैं इसलिए जुड़ पाए है, मेरे जैसे और भी शौकिया लोग इसलिए जुड़ पाए, क्यूंकि वैसी कॉम्पेटिशन होती थी, और बारीक मुद्दा मैं ये कहना चाहूँगा, कि जैसे हमारे यहां स्कूल में बालरंग मंच है, कुमार कला केंद्र और चीज़े होती है, जो कि बालरंग मंच को बढ़ावा देती है, फिर आप ग्यारवी, बारवी, बारवी कक्षा में जाओ, कॉलेज में जाओ, तो इंडियान नैशनल थेयर्टर या भारति विद्या भवन, इनकी अलग-अलग प्रतियोगिताएं होती है, तो जितनी प्रतियोगिताएं हो, जितना मंचन के मौके हो, उतनी सहीताएं आएंगी, उतने मंचन होंगे, और कॉलेज के अपने थेयर्टर के लिए बजट्स होते हैं, आप ये जो बात कह रहे हैं, इस बात से आप इत्तफाक रखते हैं, बजट के लिए मारा मारी तो होती है, वो हर कॉलेज की कहानी होती है, कि थेटर ग्रूप को लगता है कि कॉलेज अपनी सारी विदाय बंद करे और सारा पैसा थेटर के लिए अलग करे लेकिन ज़स्बा ज्यादा इंपोर्टेंट है पैसा दूसरी शेडी में आता है दोस्तों हम कहते हैं ना कि पढ़े लिखे को फार्जी क्या हाथ कंगन को आर् कुछ अदाईगी तो हो जाए कि सर को अपनी अपनी चहीते कोई मंचंद से जुड़ा कुछ करेंगे लेकिन आप जरा कोई अपनी मतलब जरा एक नमूना हो जाए नमूना दिखी एक तेटर कहते है कि कविता से ही उगम हुआ है तो कविता की कुछ थोड़ी देर पहले हम जो कह रहे थे कि गुलजार साब की कविता है तो वो कहेंगे और फिर आखिर के लिए तो कुछ हमने खास रखा ही है जी जी बांद के सिरा कोई और उसमें आगे बुनने लगते हो मैं में एक बार बुना था एक ही रिष्टा जिसकी सारी गिरहें साफ नजर आती है मेरे यार चुला है वह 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 बहुत सुंदर और हिमाश्य ची मतलब यहां पर आज हम जहां बैठे हैं कितना सारा करूना का डर फैला हुआ है कितना सारा करूना का डर हम झेल चुके हैं लॉक्डाउन के दारान हमने देखा कि पूरी दुनिया वर्चॉल वर्ड की तरह सिमट गई है और अब मतलब थैटर दीरे इससे उबरने की कोशिश कर रहा है लेकिन ये कोशिशे कितनी काम्याब हो पाई है लेकिए थीटर तो ये महमारी तो नीस तो नीस का असपास भी आई थी तब भी लोगों ने उसके बाद थीटर किया कुछ टाइम के लिए थीटर रुक जाता है कुछ इस बार तो फिल्मे भी रुक गई हैं बहुत सारी चीजो लोगों टूर्व नीस सब जाए आन तो अभी जात लोगों ने ओन लाएन किया जैसे निए इरीन भी में है वहाँ पर प्र पर जाता है उन्हों टीन गदट इःतर किया उन्होंने Instagram theater इजात किया इस तऱ के बहुत सारी चीजे नही नहीं चीजे लेकर कर आये लोग और हमारे यहां पर अफे भी бहुत सारा theater जो है इस तऱ से Facebook में theater हुआ YouTube पर theater हुआ लोगोंने अपने festivals दिखाए लगातार और एक तरह का थेटर को यह दिखाया है कि जागरूख हैं सब लोग और कुछ न कुछ करना चाहते हैं तो यह थेटर का एक जज़बा है जैसे आपने बूला सबUSTबार के सबस्राव यह थेटर को पूचनि उनके एक दोस्ते एमृत्व साफ यॺ ज़ी खना चाहते हैं तो उनको उसके जाना चाहिएैयक जो यह रिक साथ ले लेंगे समक्ष पूछ रहे हैं कि थेटर अक्टर्स, वाई थेटर अक्टर्स नॉट पॉपिलर दान बॉलिवोड अक्टर्स और आशिश और एक सवाल कर रहे हैं कि वुड लाइक तो नो इफ दूइंग थेटर हेल्प्स इंप्रूविंग परसनालिटी इसलेटी इसलेटी, इसलेटी चाहिए पहला सवाल है एनज्डी के बारे बहेना न आशिवा एक्टर्स हमारे यहाँ पर भी प्रसनाजी एंजिनिर्इंग बेग्राउंड से अए थे और भी बहुत सारी लोग इंजिनिर्इंग बेग्राउंड से आए तो तो साइनस बैग्राउund से बहुत बर क्या होता है, कि साइनस बैग्राउंड आपको उस तरह से वो संपूनधा की जो बात है, वो नहीं दे पा रहा है, तो आप लोग कलाउंगही तरह मुडते हैं, तो बहुत लोगं को कला एक दम से चूच करने महासानी होती है, और कर लेते किसी ना जोड़ा हुगा उनके साथ काम करना हुगा किसीcling करना होगा आल एक सरी आज करना होगा किसीुड़ के वेग्वाक्शॉप करना हो樹 का लिख वोग्शॉप की ऊंड़ा है पुर्ष okay yourself करते ना किसी पीच करना है या बॉड्डिकाज और कैसे हो, आप कैसे gestures बनाएं, क्या करें, human body तो सब की वही है ना, तो उस body को किस तरह से हम तराश सकते हैं, वही एक चीज होता है कि आप personality development वही है आप कितनी अच्छी तरह लोगों से बात कर सकते हैं कितनी अच्छी तरह पेश आ सकते हैं वो theater करता है अपने आपने शुरती पूछ रही है कि theater के बाद किसी को acting में career बर्सू करना हो, तो वो कैसे करें क्या agencies को approach किया जाए या theater group mentoring करता है theater group वैसे उस तरह से mentoring तो नहीं करता है लेकिन approach आप कर सकते हैं किसी भी तरह से कि आप अपना जो रिजुमी बना करके लोगों को भीज़ें, डिरेक्टर्स को भीज़ें ultimately लोग प्रिय होना जैसे लोग प्रिय वाला सवाल आयता है तो लोग प्रिय होने के लिए तो फिल्म मही जाना होगा क्योंकि मास तक पहुंचता है हम लोग कहते हैं कि थीटर एक ऐसी विधा है जो जो अलपसंख्यकों के लिए विधा है पचास लोग देखे हैं तो पचास लोगों के बीच में ही थीटर हो जैसे अगस्तो बोल ने जो थीटर किया था वो रोट साइड में करते थे इंडिविजिबल थीटर करते हैं जैसे हमारे बीच में ही आकर के लोगों के बीच में कि एक्टर कुछ-कुछ बातें करने लेगेगा हो सकता है राजदीती की बात करें सामाजिक उत्थान की बात करें इस पर उतना पॉपुलर नहीं होंगे लेकिन पॉपुलर हो जाते हैं लोग पॉपुलर हम जब लोग एक बार जैसे पटना गए थे या हम बंगाल गए थे तो वहां लोग हमसे अटोग्राफ लेने के लिए आये थे थेटर में भी होता है लेकिन आपको ज़्यादा पॉपुलर होना है तो आपको फिल्मों की तरफ मुणना पड़ेगा और यहां पर ही तो यह चीज देखने को आती है अपसे एक सबाब चोटा सा पूछना चाहता हूँ और फिर बाद में थेटर सीखते थे और उसका मंचन भी करते थे मतलब थेटर के जरीए गाओं उन्होंने कहते हैं कि बसाया था मद्यपरदेश के गाओं में और उसके जरीए वो लोगों का उधर निर्वा का भी खयाद रखते थे और थेटर भी करवाते थे हभीब जी जो है वो राडा जब गये थे राडा से पड़ा रॉल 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 इंस्ट्यूट अप आर्ट करके राडा रॉल अकैडमी अब आप्स तो वहां जा करके जब सीख के आए तो उनको लगा कि अब मुझे जो है अपने अंचल में जाके अपने एरिया में जाके का तो च्छतिशगड के कलाकारों के साथ उनको ने काम किये वहां की लोग विधाओं को लेकर ही काम करना जुरू किया तो वहां के नौन एक्टरस जो थे जो गाउंत में थे काम कर रहे थे खेतों में उनको लेकर के उनके साथ प्ले लिखे उनको उनके साथ ही जो भी गाना वहां का लोग उधाउं के जितने भी गाने थे, un को लेकर, उन्होंने आगे बढ़े. फिर वो डिल्ली आये, यहानपर, बेर सराय में यहां पर उन्होंने नाठक करना सुरू किया, उसके बाद यहां से ल स्हेel से निकाल आ गया कि आप यहा नाठक नहीं कर सकते हैं, तो उसके बाद वो भुपाल चलेगे, भुपाल में जा करके अपने ग्रुप को ले करके काम किया उन्होंने, उन्होंने खुद फिल्मों में भी काम किया, उनके बहुत सारे एक्टरों ने फिल्मों में काम किया, तो वो एक तरह का जो अपने अंचलिक चीजों को ले करके का करने की एक जो होती है ना कि आप आप हैली एजुकेटेड हो राडा से पढ़के आये हो उसके बाद आप अंचल में जाके काम कर रहे तो उदे एक अलग तरह की चीज़ है जो लोगों में एक तरह का जज़वा पैदा करता है और ऐसे बहुत सारे उदारान है दुनिया बंद या अविशकार मूमेंट से आप बाकिफ होंगे जो सुलभा दिशपांडे और अविन दिशपांडे ने शुरू की थी तो एक छोटे से स्कूल से दामिनी एक स्कूल ने अपना एक आडिटोरियम बहाल किया था और ये सतर के दशकों की बात कर रहा हूं एक ही थेटर मूम के जरियर हमारे समयक्षा है और यहां पर देखे एक बात और सामने उभर कर आती है कि सबसे पहले तो हमें ये समझना होगा कि थेटर ॉक समर्पन की विधा है सेक्रिफाइज की विधा है आपको संतोष कर ना याद रखिएगा शोले की साथवी लाश बनना भी एक्टिंग ही होता है यह मन्शू मैं अगर आपके अनुभवों के निचोड के आधार पर कहूं कि अगर कोई थेटर में अपना करियर बनाना चाहता है तो उसे अप क्या चीज़ा सजेस्ट करेंगे आपने जा करेंगे बने शेटर है आपको बड़ार आखिएगे और लोग आपको आपको ढरते हैं और लोग आपको जच करते हैं आपको लेते हैं और आपको डेखते है कि यह क्या चीज में अच्छा है तो उस चीजें आपको सौबते हैं, आपको काम सकते हैं, लेकिन हमांचू मिलब जंदगी चलाने के लिए कोई नो कोई प्रोफेशन, मतलब जॉब या नौकरी या मतलब कोई नो कोई बिजनस करना बहुत जरूरी होता है, तो ऐसे में यह अधियां कि बहुत सारा जैसे जो न्यू एड्यु अड्यु पॉलिसी है, उसमें भी आपने देखा कि बहुत सारे टीचर्स, मलब यह थीटर को रख कर कही एड्युकेशन पॉलिसी को आगे बढ़ाने की बात है, तो वहाँ पर आपको बहुत सारे टीचर चाहिए हुए पहले क्या होता था सीधे जा करके आप या तो अपने गाउं जाके काम करो या बंबई में जाके फिल्मों में ट्राइ करो लेकिन अभी बहुत सारे ऐसे अब न्यूज खुल रहे हैं जैसे कोई प्रोफेसर बन जाते हैं इस्टी में स्कूल बहुत सारे प्राइविट स्कूल हैं और हम लोग मैं तो प्रोफेशन ही मैं यही करता हूँ और कुछ नी करता तो पिछले 30 साल से थीटर से ही मैं मतलब चल रहा है मेरे रूजगार भी चल रहा है और हम चाहते हैं कि आप यूही मतलब थीटर को अपना समर्पन भाव दीते रहे हैं और थीटर आपको सम्रि कि आप यही बात हो जो लिखने वाले के दिल से निकली हो और हमारे दिल तक पहुंची हो जी बिलकुल यह अपने कहा अधूरा मैं आधा भी कहूंगा क्यूंकि हम बात कर रहे हैं आधे अधूरे की और मोहन राकेश का यह जो प्ले था और हमारी सर से बात हो रही थी तो उ इस तरह का वो यह है तो उसके दो पैराज हम हमारे दर्शकों के लिए पढ़के बताएंगे और फिर उससे इजाजत लेंगे यह आधे अधूरे नाटक का पहला ही स्वगत जिसे कहते हैं या मोनोलॉग है और जिसमें उस पूरे प्ले की भूमिका जैसे की है पश्ट हो ज रहे हैं मैं क्या कहने जा रहा हूँ अब शायद सोचते हो कि मैं इस नाटक में कोई एक निश्चित इकाई हूँ अभिनेता प्रस्तुत करता व्यवस्तापक या कुछ और परन्तु मैं अपने समद में निश्चित रूप से कुछ भी नहीं कह सकता उसी तरह जैसे इस इस नाटक भी अपने में मेरी ही तरह अनिश्चित है अनिश्चित होने का कारण यह है कि परन्तु कारण की बात करना बेकार है कारण हर चीज का कुछ न कुछ होता है हाला कि यह आवश्चक नहीं कि जो कारण डिया जाए वास्तविक कारण वही हो और जब मैं अपने ही सम में निश्यत नहीं हूँ, तो और किसी चीज के कारण, अकारण के सम्मन में निश्यत कैसे हो सकता हूँ? मैं वास्तव में कौन हूँ? ये एक ऐसा सवाल है जिसका सामना करना इधर आकर मैंने छोड़ दिया है. जो मैं इस मंच पर हूँ, वो यहां से बाहर नहीं हूँ. और पचानक जिस आदमी से टक्रा जाते हैं, वो आदमी मैं हूँ. आप सिर्फ घूर कर मुझे देख लेते हैं. इसके अलावा मुझसे कोई मतलब नहीं रखते कि मैं कहा रहता हूँ, क्या काम करता हूँ, किस-किस से मिलता हूँ, और किन-किन परिस्तितियों में जीता हूँ. आप मतलब नहीं रखते क्यूंकि मैं भी आपसे मतलब नहीं रखता हूँ. और टक्राने के क्षण में आप मेरे लिए वही होते हैं, जो मैं आपके लिए होता हूँ. इसलिए जहां इस समय मैं खड़ा हूँ, वहां मेरी जग आप भी हो सकते थे. दो टक्राने वाले व्यक होकर मैं किसी ना किसी अंश में आप में से हर एक व्यक्ति हूँ और यही कारण है कि नाटक के बाहर हो या अंदर मेरी कोई भी एक निश्चित भूमी का नहीं है यह जो हमारा अक्स होता है न दोस्तों यह सरफ एक दूसरे की आँखों में ही नहीं देखता बल्के रंग्मंच एक ऐसी आँख है जिसमें हमारी जंदगी का किरदार एक अक्स बनकर उभराता है हमांशू आपने तो इतने साल अपने थेटर को दिये हैं डिफिनिटली कोई कोई ऐसा डालोग या कोई ना कोई ऐसी लाइन जरूर होगी जो हमेशा आपको ऐसी लगती हो कि आपको रिफ्लेक्ट कराती है मैंने जब नाटक करना सुरूर किया था तो पहला जो नाटक पड़ा था वो अंधायुक था और वह इतना की कविता है और हम लोग बहुत दुनिया में तो उसी के उपर एक है तुकडे तुकडे हो बिखर चुकी मरियादा उसको दोनों ही पक्षों ने तोड़ा है पांडव ने कुछ कम कौरव ने कुछ ज्यादा ये रक्त पाद अब कब समाप्त होना है ये अजब युद्ध है नहीं किसी की वी जये दोनों प रुवित्था युक्का सिंहासन दोनों ही पक्षों में विवेख ही हारा दोनों ही पक्षों में जीता अंधापन भय का अंधापन ममता का अंधापन अधिकारों का अंधापन जीत गया जो कुछ सुन्दर था शुबधा को मलतम था वह हार गया द्वापर युग बीत गया क्या बात है बहुत बहुत सुन्दर दोस्तों जो जिन्दगी है उसके लिए हम कहते हैं कि चाहिए कुछ भी हो जाए the show must go on तो क्यों ना जब तक ये show चल रहा है जब तक ये जन्दगी चल रही है हम अपने इनसानी किरदार में कुछ ऐसा कर जाएं कि ये परदा गिरने के बाद दी याद रहे तो वो किरदार याद रह जाए और अगर आपको हमारी ये छोटी छोटी कोशिश हैं जो की city spidey channel करने की की कोशिश कर रहा है आपको पसंद आती है तो प्लीज आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजेगा लाइक और कॉमेंट आपकी ये चीजे हमें होसला बढ़ाने का काम भी करती है साथ में हमें बताती है के और अपने कारिक्रम को बैतर कैसे बनाए जाए तो आपका के तन वैदिजी में बहुत-बहुत शुक्रिया रख यहां आकर हमें इतनी अची अची बाती बताई है इतना मतलब रास्ता दिखाया उसके लिए आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया और हैपी होली तबको तो इसी के साथ जुड़े रहिएगा सिटी स्पाइडी चैनल फिर बिलेंगे कुछ ऐसी ही दल्चस बातों के साथ तब तक के लिए बाबाई